Hello everyone, welcome to my YouTube channel joblaboratory। मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत 35 पोस्ट जो है परमानेंट निकल कर आए हैं। ये Indian Council of Social Science Research में इसकी जो है भर्ती होगी। अगर यहाँ पे हम देखें नीचे जाकर टेंडर वाले ऑप्शन में और ADVERTISEMENT वाले ऑप्शन में, तो यहाँ पे पोस्ट जो है दी गई है। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर देख लें। ये जो 3 जनवरी को जो पोस्ट निकली, application are invited for filling up the position through direct recruitment. तो ये रही पोस्ट यहाँ पे दिया गया। असिस्टेंट director research में 8 पोस्ट है, अनरिजर्व के लिए 5, एससी के लिए 1, ओबीसी के लिए 2 पोस्ट है। अगर इसमें हम लोग बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो मास्टर डिग्री होना चाहिए with high second class in social science discipline from recognised university and equivalent qualification. और दूसरा यहाँ पे बोला गया है एटलीस्ट 3 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए teaching research in social science के अंतर्गत होना चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया कंप्यूटर लिटरेसी डिजायरेबल है, ये आनी चाहिए, डिजायरेबल है, कंपलसरी नहीं है। अगर यहाँ पे हम बात करें पे लेवल की, तो बहुत अच्छी पे लेवल है, जो लेवल 10 के है छप्पन हजार से लेकर 1,77,500 रुपए जो है इसकी पे लेवल जो रखी गई है। अगर हम यहाँ पे एज लिमिट की बात करें, मैक्सिमम एज लिमिट जो है 40 ईयर है। यहाँ पे हम क्वालिफिकेशन की बात कर चुके हैं। और अगर हम यहाँ पे जाके देखें RESEARCH ASSISTANT के पोस्ट देखें, नंबर ऑफ वैकेंसीज 14 है, अनरिजर्व के लिए 7, एससी के लिए 2, ओबीसी के लिए 3, एसटी के लिए 1 और ईडब्ल्यूएस के लिए 1 पोस्ट है। पे मैट्रिक्स देखा जाए तो 6 लेवल की है, 35,000 से लेकर 1,12,000 रुपए तक की पर मंथ इनकम होगी। एज लिमिट जो है मैक्सिमम मिनिमम जो है 18 वर्ष और मैक्सिमम 28 वर्ष एज लिमिट दी गई है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो M A with at least 50% mark in any of the social science discipline. ये बहुत ही अच्छी बात है कि सिर्फ और सिर्फ जो एम ए में आपके 50% होने चाहिए। LOWER DIVISION CLERK के 13 पोस्ट हैं, अनरिजर्व के साथ एस सी के 2, ओबीसी के 2, एस टी के 1 और ईडब्ल्यूएस के 1 है। पे लेवल जो मैट्रिक्स दिया गया है वो उन्नीस हजार नौ से, से लेकर तिरसठ हजार रुपए तक है। एज लिमिट में मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 28 साल दी गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो हायर सेकेंडरी और इक्विवेलेंट होना चाहिए। मिनिमम टाइपिंग जो टेस्ट है 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में होना चाहिए। तो ये सारी जो डिटेल जो है दी गई है, आप यहाँ पे विजिट करिए और देखिए क्या क्या चीजें दी गई। जैसे ही हम देखते हैं कि अगर यहाँ पे क्लिक करें किसी में भी किसी पोस्ट में, उसके बाद यहाँ पे दिया गया है click here for the general instruction and detail. यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमको एक इंस्ट्रक्शन दिखेगा। ये सारी इंस्ट्रक्शन जो है यहाँ पे दिखेंगी, जो आप देख सकते हैं कि आपको जो है फी यहाँ पे बताया गया। आप एक बार फॉर्म भरने से पहले सारी चीजें जो है जरूर पढ़िएगा। हम जनरल से थोड़ी सी चीजें देख लेते हैं क्या क्या है। फी जो है रिफंडेबल नहीं है और फी आपको जो पे करना है वो यहाँ पे इस अकाउंट नंबर में करना है। आईएफएससी कोड वगैरह दे दिया गया है। फी कितने कितने पेमेंट करनी है वो बताया गया है। कैटेगरीज वाइज है कि अगर जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के अगर कैंडिडेट हैं तो लेवल 10 के लिए 1000 रुपए, लेवल 6 के लिए 800 रुपए और लेवल 2 के लिए 500 रुपए पे करना पड़ेगा। और एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और वुमेन कैंडिडेट हैं तो उन्हें किसी भी तरह का भी जो है नहीं करना पड़ेगा। और बहुत सारी नीचे जो है डिटेल दी गई है कि आपको फॉर्म भरना है, कैसे भरना है। अगर हम लोग कुछ देख लें, यहाँ पे दिया गया है कि चार जनवरी दो हज़ार चौबीस से फॉर्म स्टार्ट हो गए भरना और लास्ट डेट जो दिया गया है वो पाँच फरवरी दो हज़ार चौबीस को दिया गया है। एग्ज़ाम डेट जो है यहाँ पे जल्द ही अनाउंस किया जाएगा वेबसाइट पर। सिलेक्शन प्रोसीजर है कि सिलेक्शन आपको पहले रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होंगे, सारी चीज़ जो है बताई गई है। अगर हम लोग नीचे सिलेबस की बात करें तो सिलेबस देख लेते हैं। स्कीम एंड सिलेबस क्या है, तो LOWER DIVISION CLERK का सिलेबस जो है वन घंटे का पेपर वन होगा, इसमें ये सारे चैप्टर्स आएँगे, ये सारे और टॉपिक्स पे पेपर आएँगी। और दूसरा जो है स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट दस मिनट के होंगे। तो इनमें सारा जो है सिलेबस दिया गया है LOWER DIVISION CLERK के। अगर RESEARCH ASSISTANT की बात करें तो डेढ़ घंटे का एक पेपर होगा पार्ट वन का, जिसमें पार्ट ई है ऑब्जेक्टिव टाइप, ये सारे टॉपिक्स पे होंगे। फिर पार्ट टू भी है, वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप्स के होंगे। और डेढ़ घंटे का फिर descriptive and knowledge proficiency test होंगे। इसके भी सिलेबस नीचे दिए गए हैं, general paper part paper one के पार्ट वन के जो दिए गए हैं, फिर पार्ट टू के भी सिलेबस यहाँ पे दिया गया है, ये सारे पार्ट टू के। उसके बाद पेपर टू का सिलेबस भी यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको देख लें, चेक कर लें। उसके बाद अगर हम असिस्टेंट director की बात करें तो डेढ़ घंटे का पेपर होगा, पेपर वन होंगे, उसमें पार्ट वन और पार्ट टू इसी तरह है, फिर पेपर टू होगा। और उसके बाद जो इंटरव्यू जो होगा हंड्रेड मार्क्स के होंगे। यहाँ पे मार्क्स भी बताया गया है सारे पेपर में। अगर हम लोग देखें क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव आएंगे फिफ्टी मार्क्स के, तो ढाई सौ मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे पेपर वन में। पेपर टू में हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और इंटरव्यू जो होगा आपका हंड्रेड मार्क्स का, वो टोटल जो है साढ़े तीन सौ मार्क्स के। ये असिस्टेंट director की बात कर रहा हूँ मैं होंगे। बाकी ऊपर भी आप देख सकते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट में क्या गया, ये सारे सिलेबस जो है दिए गए हैं नीचे। आप एक बार ये जनरल इंस्ट्रक्शन भी फॉर्म भर रहे थे पहले जो है एक बार जरूर देखिएगा। जैसे ही हम यहाँ पे असिस्टेंट director या RESEARCH ASSISTANT या LOWER DIVISION CLERK वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है click here for the filling online application for the post of assistant director. यहाँ पे क्लिक करिएगा तो इस तरह की एक पेज खुलकर आएंगे जिसमें हम लोग क्या है अपना सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करें। यहाँ पे click here for registration, registration के लिए क्लिक कीजिए और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप जो यूजर आईडी और पासवर्ड डालेंगे फिर उस रजिस्ट्रेशन को यहाँ पे आप क्लिक करके फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे आप यूजर नेम डालिए, फिर पासवर्ड डालिए, फिर इंटर कीजिए, कैप्चर कीजिए, उसके बाद आप जो है फॉर्म भरना स्टार्ट कीजिए। जिस भी पोस्ट के लिए आप फॉर्म भरेंगे उसके लिए आप शुरू कीजिए फॉर्म भरना। तो एक बार आप लोग फॉर्म भरने से पहले पूरा इंस्ट्रक्शन जो है जरूर पढ़िए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए फायदेमंद हुआ होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Best wishes, thank you so much.